स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी ग्रामर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं और ये किस टॉपिक से होगा तो vilom shabd से होगा। vilom shabd आप लोग जानते हैं, जिसको विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। विपरीतार्थक नाम ही में है, विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द, यानी कि वैसा शब्द जो किसी दूसरे शब्द का विपरीत अर्थ रखता हो, उस तरह के शब्द को कहते हैं हम लोग विपरीतार्थक शब्द। जैसे कि आसमान का उल्टा ज़मीन, सच का उल्टा झूठ। तो सच का उल्टा विपरीत अपोजिट मीनिंग रखने वाला शब्द कौन है? तो झूठ। सच का विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द झूठ। तो झूठ क्या है? ये कहलाएगा विपरीतार्थक शब्द, यानी कि सच और झूठ एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द हैं। विपरीत अर्थ यानी कि अपोजिट मीनिंग रखने वाले शब्द हैं, ठीक है ना। उसी तरीके से आसमान का उल्टा ज़मीन, ठीक है। अब इसी तरीके से इतना आसान क्वेश्चन आप लोगों से नहीं पूछा जाता है, इतना खतरनाक खतरनाक शब्द उठाएगा जिसका आप लोग हो सकता है कि vilom shabd ना जानते हों, ठीक है। और नीचे चार ऑप्शन दिया रहता है, आप लोगों को बताना रहता है कि कौन सा ऑप्शन सही है, यानी कि विपरीतार्थक शब्द आप लोगों को बताना रहता है। इसी वजह से मैं सोची कि आप लोगों को क्यों ना प्रैक्टिस करवा दिया जाए, ताकि जब आप अभी से ही प्रैक्टिस किए रहेंगे तो फिर फाइनल एग्ज़ाम में आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। vilom shabd यानी कि विपरीतार्थक शब्द से टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं और ये 20 का 20 क्वेश्चन प्रैक्टिस के तौर पर है। आप लोग चलिए देखते हैं कि 20 क्वेश्चन में से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाते हैं। लास्ट में आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर भी बताइएगा, ठीक है ना। और बाकी आप लोग आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को फटाफट लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है ना। तो now without any further delay let's go to start.
तो प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहला प्रश्न तो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, छात्रावास का लिंग निर्णय करें, यानी कि बताना है कि छात्रावास जो है ना ये शब्द ये कौन सा लिंग है। ऑप्शन ए में है उभयलिंग, बी में स्त्रीलिंग, सी में है पुल्लिंग और डी में है इनमें से कोई नहीं। आपको पता होना चाहिए छात्रावास ये जो शब्द है ना ये एक पुल्लिंग है। Option number C is the correct answer, ठीक है। तुम्हें छात्रावास में रहना पड़ेगा, ठीक है, तो पड़ेगा नहीं, पड़े पड़ेगी नहीं, पड़ेगा होता है। छात्रावास जो है ना ये पुल्लिंग लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न भी आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि आत्मा का लिंग निर्णय करें। ऑप्शन ए में उभयलिंग, बी में स्त्रीलिंग और सी में है पुल्लिंग और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो आत्मा बताइए ये पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है कि उभयलिंग है?
और विजुअली बात है, ऑप्शन नंबर डी तो होगा नहीं, ठीक है। और दूसरी बात ये कंफर्म हो जाती है तो उभयलिंग भी नहीं होगा, यानी कि पहली बात तो ये कंफर्म हो गई कि डी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। और दूसरी बात ये कंफर्म हो गया कि ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा क्योंकि ये उभयलिंग भी नहीं है आत्मा। तो आत्मा क्या है, पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है? तो ध्यान से सुनिए, आत्मा जो है ना ये एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, यानी कि स्त्रीलिंग शब्द है। Option number B is the correct answer, ठीक है। आत्मा आएगी या फिर आत्मा चली गई, आत्मा निकल गई, आत्मा भाग गई, आप लोग सुने होंगे भाग गया नहीं भाग गई, ठीक है। तो आत्मा एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है कि महिमा का लिंग निर्णय करें। बताइए महिमा ये कौन सा लिंग है? ऑप्शन ए में स्त्रीलिंग, बी में पुल्लिंग, सी में उभयलिंग और डी में इनमें से कोई नहीं। तो दो चीज़ तो यहाँ पर कट जाती है। सबसे पहले तो उभयलिंग होगा नहीं और इनमें से कोई होगा नहीं, ये दो ऑप्शन हो नहीं सकता है। महिमा या तो स्त्रीलिंग होगा नहीं तो पुल्लिंग होगा। तो बताइए क्या होगा? महिमा जो है ना ये एक स्त्रीलिंग स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, आप लोग सुने होंगे ये हमारी महिमा है, ठीक है। Option number A is the correct answer, हमारा नहीं हमारी, ठीक है। दल का लिंग निर्णय करें। ऑप्शन ए में स्त्रीलिंग, बी में पुल्लिंग, सी में उभयलिंग और डी में इनमें से कोई नहीं। बता दीजिए दल क्या है, ये कौन सा लिंग है? दल जो है ये एक पुल्लिंग लफ्ज़ है, ठीक है, पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देवता का लिंग निर्णय करें। ऑप्शन ए में है उभयलिंग, बी में स्त्रीलिंग, सी में है पुल्लिंग और डी में इनमें से कोई नहीं। बताइए देवता, आप लोग खुद सोचें, देवता ये जो शब्द है ना ये एक पुल्लिंग शब्द है, ठीक है। वस्तु का लिंग निर्णय करना है कि वस्तु स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है। तो वस्तु ये शब्द ये स्त्रीलिंग है, ठीक है, ध्यान रखना है, वस्तु स्त्रीलिंग। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सात नंबर प्रश्न है। ये सारे क्वेश्चन इसीलिए कराए जा रहे हैं ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाए और जो जो शब्द हैं वो आप लोगों के माइंड में फिट हो जाए कि हाँ। अब मान लीजिए आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि वस्तु का लिंग निर्णय करें, वस्तु कौन सा लिंग है बताइए, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग या फिर उभयलिंग। तो अब आप लोगों को पता चल गया ना कि वस्तु जो है ना वो एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग शब्द है। तो ऑप्शन नंबर बी धीरे से टिक कर सकते हैं जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे। बाल का लिंग बताएं, बाल स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है। तो बाल स्त्रीलिंग है तुम्हें बाल कटवा लेनी चाहिए, कटवा लेना चाहिए नहीं, कटवा लेनी चाहिए। तो बाल क्या है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, क्योंकि स्त्री जिस शब्द से स्त्री जाति का होना पता चले उसे स्त्रीलिंग कहते हैं और जिस शब्द से किसी पुरुष जाति का होना पता चले उसे पुल्लिंग कहते हैं। तो बाल स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। कुहनी का लिंग निर्णय करें, बताइए कुहनी क्या होगा, कुहनी कुहनी स्त्रीलिंग होगा कि पुल्लिंग होगा? तो कुहनी जो है ये भी स्त्रीलिंग ही होता है। Option number B is the correct answer. तुम्हारी कुहनी से लग गई, चोट लग गई, आप लोग सुने होंगे इस तरह से बातें होती हैं। हाथ का लिंग निर्णय करें, बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। हाथ स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है कि उभयलिंग है? हाथ जो है ना ये एक पुल्लिंग लफ्ज़ है, पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोग सुने होंगे चुप रहो वरना मेरा हाथ उठ जाएगा। ऐसे थोड़ा ना हम लोग बोलते हैं कि चुप रहो वरना मेरे मेरा मेरी हाथ उठ जाएगी, इस तरह तो नहीं होता है। चुप रहो वरना मेरा हाथ उठ जाएगा, ठीक है। अब चाहे वो कोई औरत बोले चाहे कोई मेल बोले, पुरुष बोले, बोलेंगे क्या? चुप रहो वरना मेरा हाथ उठ जाएगा, ठीक है। उठ जाएगी नहीं, उठ जाएगा, यानी कि हाथ जो है ना ये पुल्लिंग शब्द है, याद रखना है। उसी तरीके से अगला शब्द है ऋषि। ऋषि ये पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है, आप लोग ज़रा बता दें कमेंट सेक्शन में। ऋषि ये तो बहुत आसान है, ये एक पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जागरण, जागरण का लिंग निर्णय करना है। जागरण ये लफ्ज़ भी पुल्लिंग शब्द है, याद रखना है, ये भी पुल्लिंग है। कैंची का लिंग निर्णय बताइए, कैंची क्या होगा, ये स्त्रीलिंग होगा या फिर पुल्लिंग होगा? तो कैंची ध्यान रहे, कैंची, कैंची स्त्रीलिंग लफ्ज़ कहलाएगा, स्त्रीलिंग शब्द आप यूँ कह सकते हैं। बार बार शब्द को उर्दू में लफ्ज़ कहा जाता है ना, तो उर्दू पढ़ाते पढ़ाते थोड़ी सी प्रैक्टिस ये हो गई है कि मैं लफ्ज़ ज़्यादा बोल देती हूँ, तो लफ्ज़ बोले या फिर शब्द बोले बात एक ही है। तो कैंची जो है ना ये एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि तलवा का लिंग निर्णय करें, यानी कि तलवा बताना है कि स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है। तो तलवा जो है ना ये पुल्लिंग लफ्ज़, पुल्लिंग शब्द है, ठीक है। अंगूठी का लिंग क्या होगा, पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है? तो अंगूठी ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। तुम्हें अंगूठी पहनानी चाहिए, ठीक है। अंगूठी कहाँ गई, खो गई, सुने होंगे आप लोग, खो गया नहीं, अंगूठी खो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि कमीज़ का लिंग निर्णय करें। कमीज़ का लिंग बताना है, कमीज़ क्या है, पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है? तो कमीज़ ध्यान रखना है, कमीज़ जो है ना ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। आंसू स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, ये सोलहवां क्वेश्चन है, बता दें। आंसू आप लोग को क्या लगता है, आंसू बह गया या फिर बह गई? आंसू, आंसू जो है ना वो एक पुल्लिंग लफ्ज़ है, आंसू बह गया। सोलह का option number C is the correct answer. जी हाँ, हिंदी ग्रामर में आंसू जो है वो पुल्लिंग शब्द है। ऋतु का लिंग निर्णय बताना है, लिंग निर्णय करना है कि ऋतु जो है ना ये स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है। ये भी आसान है। ऋतु स्त्रीलिंग है, कौन सी ऋतु है, कौन सी, हम लोग पूछते हैं ना कौन सी ऋतु है, कौन सा नहीं कौन सी ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, तो यहाँ पर डायरेक्ट पता चल रहा है कि ऋतु ये स्त्री, स्त्रीलिंग है, ठीक है। भीख का लिंग निर्णय करना है आपको, भीख मांगनी चाहिए या फिर मांगना चाहिए। ये बहुत डिफ़िकल्ट यहाँ पर आप लोगों को लग रहा होगा, भीख मांगनी चाहिए या फिर मांगना चाहिए। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, सही उत्तर बी, स्त्रीलिंग। भीख जो है ना वो क्या होगा, भीख मांगना चाहिए कि मांगनी चाहिए? तो भीख मांगनी चाहिए, ठीक है। भीख क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और मात्र दो क्वेश्चन बचा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 19 है कि अखबार बताइए ये क्या है, स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है। तो अखबार ये एक स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। अखबार, अखबार पढ़नी चाहिए, अखबार पढ़ना चाहिए नहीं, अखबार पढ़नी चाहिए, ठीक है। तो अखबार ये शब्द स्त्रीलिंग है। और लास्ट 20 क्वेश्चन है, 20 नंबर, कि रुमाल का लिंग निर्णय करें। रुमाल का आपको बताना है कि ये स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या फिर उभयलिंग है। तो रुमाल ये जो शब्द है ना, ये एक ध्यान में रहिएगा, ये एक पुल्लिंग शब्द है, ध्यान में रखना है आपको। रुमाल जो है ना ये एक पुल्लिंग शब्द है।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग vilom shabd यानी कि Vipritarthak shabd, जिसको इंग्लिश में हम लोग अपोजिट वर्ड कह सकते हैं, अपोजिट वर्ड से हम लोग टोटल 20 क्वेश्चन किए। आप लोगों ने कितना अपने हिसाब से क्वेश्चन सही कर पाया है कमेंट बॉक्स में लिखकर एक बार बता दें। और बाकी जो कुछ भी समझाया गया है अगर समझ में आए तो ये भी बात आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें। और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए नए आए हैं तो आई होप आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा एंड मेक श्योर कि आप लोगों ने नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया हो, क्योंकि नोटिफिकेशन बेल ऑन करेंगे तभी हर रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक है ना। तो आई होप आप लोगों ने नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया हो और किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ, ठीक है। बाकी चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।